यद्यपि आज के वृंदावन को देखकर, जिसमें प्रायः धर्म को बेचकर पेट भरने वाले ही दृष्टिगोचर होते हैं, हम यह अनुमान नहीं कर सकते कि इसकी स्थापना महाप्रभु चैतन्य जैसे महामानव और परम त्यागी ने की होगी। पर चैतन्य के समय में वह वास्तव में थोड़े से परमार्थी जीवन व्यतीत करने वाले साधु पुरुषों की तपोभूमि था और चैतन्य महाप्रभु के सत सिद्धांतों के प्रभाव से बहुत समय तक वैसा ही बना रहा। यद्यपि इसके पश्चात वे स्थायी रूप से पुरी में ही रहे, पर उनके उपदेशों के प्रभाव से करोड़ों हिंदुओं में जातीयता की भावना उत्पन्न हो गई, जिससे धर्म रक्षा के कार्य में बड़ी सहायता मिली। इस प्रकार 20-25 वर्ष तक भक्ति मार्ग द्वारा हिंदू संगठन और नवजागरण का कार्य संपन्न करके चैतन्य प्रभु ने अपने कार्यक्रम को सफल होते देख लिया। उस समय उनकी आयु यद्यपि 48 वर्ष की ही थी, पर कोमल प्रकृति के होने के कारण उनके प्रकार की असुविधाओं को सहन करने और लगातार श्रम करते रहने से वे दुर्बल हो गए और इसलिए उन्होंने अपनी लीला को सवरण करना ही उचित समझा। एक बार तो वे भावावेश में आकर समुद्र में कूद पड़े, पर कुछ मल्लाहों ने उन्हें बाहर निकाल लिया। उसके पश्चात एक दिन कथा सुनते सुनते उठे और बड़ी शीघ्रता से जगन्नाथ जी की मूर्ति के सम्मुख प्रार्थना करते करते कुछ ही क्षणों में प्राण त्याग दिए। चैतन्य प्रभु के इस प्रकार के आत्म बलिदान से उनके अनुयायियों को जो आंतरिक प्रेरणा प्राप्त हुई, उससे धर्मनिष्ठा और जातीयता की एक देशव्यापी लहर फैली, जिसने हिंदू जाति को ओतप्रोत कर दिया। जो लोग कीर्तन के बाह्य रूप को ही देखते हैं, उनके लिए तो वह केवल रामकृष्ण आदि के नाम का संगीतमय उच्चारण और नाचना गाना ही है, पर उसके भीतर जो समाज को जागृत, उद्यत और संगठित बनाने की महान संभावना निहित है, उसकी तरफ़ थोड़े ही लोग ध्यान देते हैं। चैतन्य महाप्रभु ने वास्तव में इसी उद्देश्य से कीर्तन का प्रचार किया था।
और उससे करोड़ों व्यक्तियों को जातीयता और एकता के भावों से अवगत कराया था। मुसलमानी शासनकाल में इसके प्रभाव से अनगिनत व्यक्ति देश और धर्म के लिए आत्मत्याग करने को तैयार हुए थे। यह सच है कि वर्तमान समय में अनेक लोगों ने कीर्तन को एक पेशा बना लिया है। इसके द्वारा वे मौज मज़े की ज़िंदगी ही नहीं गुजारते, वरन अनेक अवसरों पर चरित्र भ्रष्टता के कृत्य भी कर डालते हैं। पर इसमें दोष कीर्तन का नहीं, वरन यह तो किसी चीज़ का वैसा ही दुरुपयोग है जैसा देश सेवा और समाज सेवा आदि के क्षेत्रों में भी समय समय पर देखने में आया करता है। पर श्री चैतन्य महाप्रभु ने कीर्तन का प्रचार सर्वथा विभिन्न उद्देश्य से किया था। जैसे काजी वाली घटना से प्रकट होता है, उनका उद्देश्य इसके द्वारा हिंदू जाति को जागृत और संगठित करना ही था, जिससे वह विदेशी और विधर्मी आक्रमणकारियों का सामना अच्छी तरह कर सके। इधर 20-25 वर्ष से देश में फिर कीर्तन प्रचार की लहर आई है, पर हमें खेद से कहना पड़ता है कि अधिकांश लोगों ने उसे केवल पुण्य और परलोक का साधन ही समझा है। ऐसे मनुष्यों की भी कमी नहीं जो उसे मनोरंजन और मनोविनोद से बढ़कर और कुछ नहीं मानते। इसे हम हिंदू समाज और धर्म का दुर्भाग्य ही कहेंगे। यदि हम श्री चैतन्य के महान कार्य और उद्देश्य की तरफ़ ध्यान दें और कीर्तन में रामकृष्ण का नाम लेने के साथ ही उनके आत्मत्याग, समाज सेवा आदि गुणों को भी अपनाएँ तो इसके द्वारा आज भी हिंदू जाति में एक ऐसी नवीन चेतना उत्पन्न की जा सकती है से यह अपनी निर्बलता को त्याग कर पुनः सशक्त और सबल बन सकती है। हिंदू जाति को धर्म प्राण कहा जाता है और इसमें संदेह नहीं कि इसके भीतर प्राचीन त्यागी और तपस्वी पूर्वजों के प्रभाव से एक ऐसी आध्यात्मिक धारा निहित है, जिससे यह समस्त विपरीत परिस्थितियों में भी अपनी रक्षा करने में समर्थ हो सकी है।
चैतन्य महाप्रभु ने तत्कालीन परिस्थिति को समझकर उसके लिए कीर्तन का उपाय निकाला, जिससे वह आध्यात्मिक शक्ति प्रकट होकर समाज की रक्षा हो सकी। हमको भी वर्तमान समय के अनुकूल कोई ऐसा कदम उठाना चाहिए जिससे हमारी खोई हुई आध्यात्मिकता फिर से प्रबुद्ध हो सके। अब भारतीय समाज के कल्याण का एकमात्र यही उपाय है।